हाय फ्रेंड्स, आज मैं बता रही हूँ कि इंटेंसिटी कितनी ज़्यादा है TwIN FLAME कनेक्शन में। ओके, आप महसूस करते हो कि एक दूसरे के ख़यालों में खोए रहते हो, एक दूसरे को रोमांटिक एनर्जी ट्रांसफ़र करते हो और आप सोचते हो कि बस यही टेलीपैथिक कनेक्शन है, हमने उतना ही पहुंचाया है। बट जब आप ऐसा कनेक्शन इस्टेब्लिश करते हो, चाहे वो मेडिटेशन के थ्रू हो, रोमांस के थ्रू हो, जिस भी थ्रू हो, तो वही कनेक्शन जब आप किसी नेगेटिव वाइब्स में रहोगे, टेंशन में रहोगे, तनाव में रहोगे, गुस्सा करोगे, बीमार रहोगे, या किसी भी इंटेंस वाइब्स को जब आप महसूस करोगे, वही वाइब्स डायरेक्ट आपके TWIN FLAME को भी महसूस होगी। यहाँ आप बेचैन हो रहे हो, वहाँ वो भी बेचैन होगा। तभी इस कनेक्शन को बार बार स्पिरिचुअली बैलेंस करना बहुत आवश्यक है। चाहे ब्लैक मैजिक के थ्रू इम्बैलेंस हो रहे हो आप, एंगर के थ्रू हो रहे हो, फियर के थ्रू हो रहे, हो रहे हो, कोई भी इंटेंसिटी है, कोई भी किसी भी फीलिंग्स की अगर इंटेंसिटी है तो उसका परिणाम आपके आगे के पार्टनर पे भी होगा। और इसका ज़रूरी नहीं कि ये सब डिवाइन फेमिनिन को ही लागू पड़ता है। डिवाइन मैस्कुलाइन भी अगर बहुत एंगर करता है या किसी भी इंटेंस फीलिंग को महसूस करता है तो सेम वही फीलिंग के परिणाम जो है डिवाइन फेमिनिन को भी भोगने को मिलते हैं। तो बेटर वे कि दोनों ही अगर बैलेंसिंग में लग जाए तो बहुत ही अच्छा है। दोस्तों, मेरा डेली इनर वर्क का मेडिटेशन जो है रिकॉर्डेड, वो ऑल इन वन है। उसमें सेवन चक्रा भी है, all type of subconscious healing in one है। आज तक जितनों को भी मैंने बेचा है सबकी से मुझे मतलब बहुत ही दिल की गहराइयों से तारीफ़ ही मिली है। लोगों का कहना है कि उसके सुनते ही उनके चक्रा जो है एक्टिवेट होने लगते हैं, वाइब्रेट करने लगते हैं, उनके अंदर स्पिरिचुअल पावर्स जागृत होती है। अगर आप भी ऐसे मेडिटेशन को ख़रीदना चाहते हैं तो ज़रूर कांटेक्ट कीजिए। साथ में हाई वाइब्रेशन में आने के लिए रेकी, क्रिस्टल रेकी, प्राणिक हीलिंग अगर आप ये सीखना चाहते हैं तो भी कांटेक्ट कर सकते हैं। किसी भी प्रकार के रीडिंग के लिए, कोई भी crystal bracelet, tarot card, horoscope, Akashic reading के लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं। सबकॉन्शियस हीलिंग और पास्ट लाइफ रिग्रेशन के लिए भी। अभी पास्ट लाइफ रिग्रेशंस के तीन सेशंस ख़त्म हुए हैं, जिसमें हम जान रहे हैं कि क्या डिवाइन मैस्कुलाइन या कोई भी आपका पार्टनर है उसके साथ पूर्व जन्म में स्पिरिचुअल अवेकनिंग हुई थी क्या, पूर्व जन्म में क्या संबंध था, कर्मा रिलीज़ मतलब माफ़ी मांगना कि भाई हमने अगर तुमसे कुछ पूर्व जन्म में किया हो तो माफ़ कर दो, और तुमने कुछ किया है तो हम भी माफ़ करते हैं। इस तरह से कर्मा रिलीजिंग भी करवाया गया एक सेशन। अगर वो सेशन आपको रिकॉर्डेड चाहिए जिसको सुन के आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो पाँच सौ रुपये में आपको मिल सकता है। आज का सेशन हुआ है कि पूर्व जन्म में क्या कोई स्पिरिचुअल अवेकनिंग हुई थी, क्या आप अपने किसी स्पिरिचुअल पार्टनर से मिले थे। अगर आज का भी सेशन आपको ख़रीदना है तो सेम प्राइस है। कल और परसों और दो सेशंस होने जा रहे हैं, पर सेशन 200 प्राइस है। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो अभी भी ज्वाइन कर सकते हो। ओके दोस्तों, थैंक यू सो मच.